हेलो एवरीवन, तो हम लोग आज बात करेंगे यहाँ पे आपका ITI scholarship के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो आपका बिहार सरकार का पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप जो वो आ चुका है और यहाँ पे फॉर्म फिलअप होना भी स्टार्ट हो चुका है। तो ये जो हम लोग यहाँ पे विशेष तौर पे जो बात करेंगे ये ITI स्टूडेंट के लिए करेंगे। बाकी यदि आप टेंथ के बाद कोई भी कोर्स कर रहे हैं, चाहे आप इंटर कर रहे हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हैं, या फिर आप डिप्लोमा कर रहे हैं, इंजीनियरिंग कर रहे हैं, या फिर आप पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं यहाँ पे, यदि हम लोग बात करें कि कौन-कौन से ईयर के लिए यहाँ पे फॉर्म फिलअप हो रहा है, तो आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो अप्लाई हो रहा है एकेडमिक ईयर्स जो है यहाँ पे 19 20 है और 20 21 है और 21 22, ये तीन साल के लिए यहाँ पे फॉर्म जो फिलअप हो रहा है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कौन-कौन स्टूडेंट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, कौन-कौन से कास्ट के स्टूडेंट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे एस टी एस सी, यदि आप S T S C category से आते हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप बी सी और ई बी सी कैटेगरी से आते हैं तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दो का जो यहाँ पे अप्लीकेशन जो वो फिलअप हो रहा है। तो अब बात कर लेते हैं यहाँ पे ITI स्टूडेंट की। यदि हम लोग बात करें तो देखिए यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट आ रहा था कि सर इसके ऊपर एक वीडियो बना के बता दीजिए कैसे फॉर्म फिलअप करना है। तो मैं आपको सबसे पहले तो यही बताना चाहूँगा कि यहाँ पे देखिए ITI कॉलेज जो है वो पहले से इस पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन किया हुआ होना चाहिए, तभी आप इसका फॉर्म जो वो भर पाएंगे। क्योंकि जब आप फॉर्म अप्लाई करना स्टार्ट करेंगे तो आगे चल के आपको वहाँ पे कॉलेज सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा और वहाँ पे यदि लिस्ट में आपका कॉलेज नहीं रहेगा तो फिर आप फॉर्म फिलअप नहीं कर पाइएगा। इसलिए सबसे पहले ये ज़रूरी है कि आपका जो कॉलेज है, आपका जो यदि ITI कॉलेज से आप हैं तो आपका कॉलेज इस पोर्टल पर पहले से रजिस्टर होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग चेक कर सकते हैं कि अपना कॉलेज जो वो रजिस्टर है या नहीं है। तो इसके लिए क्या करेंगे, तो ये जो रिपोर्ट देख रहे हैं ना, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो रिपोर्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपका व्यू इंस्टीट्यूट लिस्ट है ना, तो इसके ऊपर आपको टच करना है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे एक न्यू पेज ओपन होगा। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं आपका एक न्यू पेज जो पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के ऊपर आपका इंस्टीट्यूट का डिटेल्स जो यहाँ पे आपको फिलअप करने हैं और आपका जो कॉलेज का नेम है वो यहाँ पे रजिस्टर है या नहीं है वो दिखा देगा। तो सबसे पहले आप ये कर लीजिएगा, क्योंकि अभी बहुत ही कम ITI कॉलेज हैं जो कि इस पोर्टल पे अपना रजिस्ट्रेशन किए हुए हैं। तो इस वजह से आप लोग थोड़ा वेट कर लीजिएगा, आपका कॉलेज जब तक इस पर रजिस्टर नहीं करेगा आप लोग फॉर्म फिलअप नहीं कर पाइएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे इंतज़ार करना होगा। और यदि कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट यहाँ पे इसके लिए लगेगा, यदि आपके पास वो सारे डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप बनवा लीजिएगा। तो मैं आपको वो भी बताऊंगा इस वीडियो में, लास्ट तक आप ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैं यदि बिहार से हूँ तो मैं यहाँ पे बिहार का आपको सेलेक्ट करके दिखाता हूँ। आप ये बिहार का ही एक्चुअली फॉर्म फिलअप हो रहा है, ठीक है। तो अदर स्टेट का इस पोर्टल पे नहीं हो रहा है। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं स्टेट मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो डिस्ट्रिक्ट जो हमारा वो भागलपुर डिस्ट्रिक्ट मैंने सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद नेक्स्ट यदि देखें ब्लॉक यहाँ पे सेलेक्ट करना है, तो ब्लॉक जो आपको जिस किसी भी ब्लॉक में आपका कॉलेज आता है आप ब्लॉक सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद इंस्टीट्यूट टाइप में आप सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे आपका कौन सा है। यदि आपका यहाँ पे प्लस टू स्कूल है तो पहला नंबर जो आपका प्लस टू वाला को सेलेक्ट करेंगे। यदि आप आईटीआई या फिर डिप्लोमा के स्टूडेंट है थ्री ईयर पॉलिटेक्निक के, तो दूसरे वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। और यदि आप ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो तीसरे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जो आपको आईटीआई वालों के लिए बता रहा हूँ तो आप लोग बीच वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आईटीआई या फिर थ्री ईयर डिप्लोमा कोर्स आ गया। उसके बाद नेक्स्ट जो आपको यहाँ पे फिल्टर करना है टाइप के ऊपर, तो इसमें आप लोग जो यहाँ पे देखिए तीन तरह से अपना कॉलेज जो सर्च कर सकते हैं। या तो आप यहाँ पे तीन जो कैरेक्टर है आपका कॉलेज का, मतलब तीन जो आगे का वर्ड है, लेटर है, उसको आप जैसे कि कोई भी कॉलेज है, जैसे आपका मान लीजिए कि कोई भी कॉलेज हो, उसका तीन जो पहला लेटर होगा ना, नंबर आपका नाम का जो पहला तीन वर्ड होगा उसको आपको यहाँ पे भरना है, ठीक है। या फिर दूसरा, आप यदि आपके पास इंस्टीट्यूट का आईडी है तो आप उसके थ्रू इसको सर्च कर सकते हैं, या फिर आप इंस्टीट्यूट के नेम को पूरे लिख के इसको सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जो सर्च करके दिखाता हूँ आपको, तीन पहला जो तीन लेटर है किसी एक कॉलेज का, उससे वो मैं सर्च करता हूँ, यानी पहला नंबर ऑप्शन पर मैं क्लिक करता हूँ। तो चलिए मैंने पहला नंबर ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पे तीन लेटर्स जो है वो मैं यहाँ पे फिलअप करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो चलिए मैंने तीन लेटर यहाँ पे फिलअप कर दिया है। इंस्टीट्यूट का नेम का पहला तीन लेटर जो है, तो यहाँ पे नीचे देख सकते हैं आपको यहाँ पे क्या लिखा हुआ आ रहा है, रिकॉर्ड नोट फाउंड, है ना। मतलब कि ये जो इंस्टीट्यूट है इन्होंने यहाँ पे अपडेट अपना जो है रजिस्ट्रेशन नहीं किया हुआ है। तो आप जो अपने इंस्टीट्यूट को बोलिए पहले रजिस्ट्रेशन कराने के लिए इस पोर्टल के ऊपर, ठीक है। तो जब तक वो अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कराएंगे आप स्कॉलरशिप का फॉर्म जो वो फिलअप नहीं कर पाइएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है। उसके बाद अब मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि आपको इस फॉर्म को भरने के लिए आपको कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट जो वो ज़रूरी है, ठीक है। कौन-कौन सा जो आपको पास यहाँ पे डॉक्यूमेंट होना चाहिए तभी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट का जो लिस्ट है वो यहाँ पे मैंने डाउनलोड कर रखा है, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। तो देख सकते हैं आप लोग, ये जो आपका यूज़र मैनुअल है, मतलब कि कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है, इसमें सारा डिटेल्स बताया गया है। यदि आपको ये यूज़र मैनुअल चाहिए तो आप जो है टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे मैं इसको शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो अभी देख सकते हैं यहाँ पे फ़िलहाल यदि बात करें हम लोग तो कुल संस्था जिन्होंने कि यहाँ पे जो है रजिस्ट्रेशन करा रखा है, वहाँ पे देख सकते हैं आप लोग चार हज़ार पाँच सौ तिहत्तर ही हैं जो कि रजिस्ट्रेशन कराए हुए हैं। और इनमें से ज़्यादा जो इंस्टीट्यूट है वो आपका टेन प्लस टू स्कूल सब वगैरह जो है वो है, ठीक है। यानी आईटीआई कॉलेज बहुत ही कम है, कम से कम दस पंद्रह आईटीआई कॉलेज ही हैं जो कि रजिस्ट्रेशन किए हुए हैं। तो इसलिए यहाँ पे अभी मैं फ़िलहाल आपको पूरा फॉर्म जो फिलअप करके नहीं दिखा सकता हूँ, क्योंकि मेरे कॉलेज का यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नहीं है अवेलेबल, तो इस वजह से फॉर्म मैं फिलअप करके नहीं दिखा सकता हूँ आपको, ठीक है। तो जब भी यहाँ पे रजिस्टर हो जाएगा तो मैं आपका फॉर्म जो वो फिलअप करके आपको एक कंप्लीट प्रोसेस जो भी होगा वो बता दूंगा, ठीक है।
तो चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कौन कौन सा डॉक्यूमेंट की आपको आवश्यकता पड़ेगी इसके लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टूडेंट स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन गाइडलाइन में यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया। यहाँ पे देखिए, तो आपका जो यहाँ पे कौन कौन सा डॉक्यूमेंट चाहिए यदि आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए, तो आपको पहला जो यहाँ पे आधार कार्ड आपके पास होना ज़रूरी है, ठीक है, आधार कार्ड नंबर आपको चाहिए। उसके बाद दूसरा यदि करें तो यहाँ देखिए आपका जो है रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट चाहिए कि आप बिहार के रहने वाले हैं, उसका एक जो है सर्टिफिकेट आपके पास आवासीय सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। और तीसरा सर्टिफिकेट की यदि बात करें हम लोग तो कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ बिहार का इशू किया हुआ। उसके बाद चौथा सर्टिफिकेट यदि हम देखें तो इनकम सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, 19-20 या 20-21 या फिर आप 21-22 सेशन से अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास इनकम सर्टिफिकेट होना जो ये मस्ट है। अब बात करेंगे कितना इनकम सर्टिफिकेट आपके पास बनना, कितने से कम का होना चाहिए, तो वो भी मैं बताऊँगा आपको। तो वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिएगा और यदि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रह रहा है तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आगे चल के मैं कंप्लीट प्रोसेस जो आपको एक फॉर्म फिलअप करके भी बताऊंगा, जबकि जब आईटीआई का यहाँ पे रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, उनका नेम आ जाएगा, तो फिर मैं कंप्लीट प्रोसेस आपको करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो आप लोग बिल्कुल टेंशन ना लें, परेशान ना हो, बस चैनल को आप सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा और जब भी यहाँ पे रजिस्ट्रेशन होता है वीडियो आ जाएगा। तो और यदि बात करें कौन सा और सर्टिफिकेट चाहिए होगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं फ़ी रिसिपेंट फॉर्म, अच्छा फॉर्म फ्रॉम इंस्टीट्यूट है ना, तो आपका जो इंस्टीट्यूट का जो फीस है उसका जो है आपको एक फॉर्म यहाँ पे फिलअप करके देना होगा। उसके बाद बोनाफाइड सर्टिफिकेट, तो ये आपको अपने कॉलेज से बनवाना पड़ेगा, ठीक है, बोनाफाइड सर्टिफिकेट और इंस्टीट्यूट का यहाँ पे फीस, तो ये दोनों चीज़ आपको अपलोड करने रहेंगे। और यदि हम लोग लास्ट और यदि लास्ट में कौन सा सर्टिफिकेट लगेगा तो आप लोग देख सकते हैं, यदि मान लीजिए आप आईटीआई के सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं, ठीक है, तो आपको यहाँ पे फर्स्ट ईयर का जो मार्कशीट होगा वो आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा, फर्स्ट ईयर का सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। यदि आप डिप्लोमा कर रहे हैं, यदि आप फर्स्ट ईयर में हैं, सेकेंड ईयर में हैं तो फर्स्ट ईयर का दीजिएगा, सेकेंड ईयर में है तो फर्स्ट ईयर का लगेगा और थर्ड ईयर में है तो आपको सेकेंड ईयर का जो है सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा, ठीक है, समझ गए। और जो फर्स्ट ईयर स्टूडेंट है, आईटीआई में फर्स्ट ईयर में है, जिनका अभी जस्ट सेशन स्टार्ट ही हुआ है, तो वो लोग जो अपना टेंथ का जो सर्टिफिकेट है वो आप अपलोड यहाँ पे कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे लास्ट पासिंग सर्टिफिकेट बोल रहा है। तो यदि आप आईटीआई के फर्स्ट ईयर में ही हैं तो आप उसके जस्ट पहले वाला फिलअप कीजिएगा ना, तो आपका टेंथ हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारे सर्टिफिकेट जो यहाँ पे आपको लगने वाले हैं। इसके अलावा आपके पास अपना बैंक का बैंक का डिटेल्स आपके पास होना चाहिए, आपका बैंक में पासबुक होना चाहिए, ठीक है, बैंक में अकाउंट होना चाहिए, तो वो चीज़ का डिटेल भी आपको यहाँ पे भरना पड़ेगा। तो इसलिए यदि आपके पास बैंक अकाउंट नंबर नहीं है तो आप अपना अकाउंट जो खुलवा सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट लिस्ट है जो कि आपको इसको फिलअप करने से पहले आपके पास होना चाहिए। तो देख लीजिए, यदि इसमें से कोई आपके पास नहीं है तो आप क्या कीजिएगा, आप वो बनवा लीजिए, ठीक है, क्योंकि अभी आपके पास समय है, अभी जस्ट फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट ही हुआ है, तो आप इसको बनवा सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पे, देखिए आपका यदि बात करें इनकम सर्टिफिकेट का तो वो यहाँ पे कितने का बना हुआ होना चाहिए। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं student annual family income for all source should not be exceed as following. तो यहाँ पे देख सकते हैं यदि आप एससी कैटेगरी से हैं तो आपका इनकम जो है वो पचास हज़ार से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यदि आप एसटी कैटेगरी से हैं तो आपका इनकम वो भी पचास हज़ार से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद यदि आप बीसी कैटेगरी से आते हैं तो आपका जो इनकम है, अच्छा एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे एक चीज़ नोटिस कीजिएगा, थोड़ा यहाँ पे मिस्टेक हो गया है, ठीक है। यदि आप यहाँ पे देखिए एससी से हैं तो आपका जो इनकम है वो ढाई लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। ढाई लाख रुपए है, ये नहीं कि आपको पचास हज़ार नहीं है, ढाई लाख है, ठीक है। तो यहाँ पे ढाई लाख से ज़्यादा आपका नहीं होना चाहिए। एसटी के लिए भी सेम कंडीशन लागू होता है, ढाई लाख से ज़्यादा इनकम नहीं होना चाहिए। और यदि आप एससी से आते हैं तो डेढ़ लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और यदि आप ईबीसी से हैं तो ईबीसी का इनकम जो आपका एक लाख से डेढ़ लाख के बीच में होना चाहिए, ठीक है। तो यदि आपके इस बीच में आ रहा है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग एक बार इसको अच्छी तरह से देख लीजिएगा, या फिर आपका एक लाख से डेढ़ लाख से ढाई लाख के बीच में तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो आपका इनकम का डिटेल्स है, तो इस फॉर्मेट में आपको अपना इनकम सर्टिफिकेट जो वो बनाना है, ठीक है। तो आप लोग इस फॉर्मेट में अपना इनकम सर्टिफिकेट बना लीजिएगा, इससे ज़्यादा पैसे का मत बनवाइएगा, नहीं तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे, आपका जो फॉर्म होगा वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक। तो ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा। और आपको यदि बात करें आप बोनाफाइड सर्टिफिकेट जो वो कैसा फॉर्म फॉर्मेट में बनाना होगा, तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे व्यू पे आप क्लिक कीजिएगा। अच्छा, यहाँ से जो एक्चुअली ये डाउनलोड नहीं हो रहा है तो वो मैं किसी अदर वीडियो में आपको बता दूंगा, ठीक है। तो एक बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपको बनवाना होगा और आपको फॉर्म का जो है आपका इंस्टीट्यूट का जो फीस है उसका एक जो है फिलअप करके आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से यहाँ पे फॉर्म जो है आपको यहाँ पे अप्लाई करना। यदि मैं दिखा देता हूँ, देखिए किस तरह से आप फॉर्म अप्लाई कीजिएगा। यदि देखिएगा तो सबसे पहले आपको यहाँ पे पेज पे रजिस्ट्रेशन करना होगा। देख सकते हैं यहाँ पे आपको पहला स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसमें कि आपका नेम हो गया, आपका जेंडर हो गया, आधार कार्ड नंबर हो गया, यहाँ पे आधार कार्ड में आपका नेम जो है वो आपको फिलअप करना, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालना है, ठीक है, जैसा कि आपके आधार में है। उसके बाद मोबाइल नंबर वेरीफाई करना है, ईमेल आईडी वेरीफाई करना है। तो ये सारे प्रोसेस हैं रजिस्ट्रेशन करने के लिए। तो यहाँ पे रजिस्टर करने के बाद आपको जो है एक इस तरह से डिटेल्स जो है नेक्स्ट पेज में आपको दिखा देगा, जो आपने यहाँ पे फिलअप कीजिएगा वो दिखाएगा। उसके बाद रजिस्टर here पे जब क्लिक कीजिएगा, नीचे जो देख रहे हैं रजिस्टर here, इसके ऊपर जब आप क्लिक कीजिएगा तो फिर नेक्स्ट पेज आपका इस तरह से ओपन होगा, जहाँ पे कि आपको एक यूज़र आईडी और पासवर्ड दिया जाएगा। इसको आपको याद रखना है, क्योंकि आगे जब आप प्रोसेस कीजिएगा तो उसमें आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के आपको लॉगिन करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस पेज का आप लोग जो है स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट पेज यदि हम लोग चलेंगे, कंटिन्यू करेंगे, तो यहाँ पे देखिए आपको अब लॉगिन करने बोलेगा, जो कि आपको रजिस्टर यहाँ पे ऊपर जो देख सकते हैं, यहाँ पे ऊपर जो आपको दिया हुआ आईडी है ना, यहाँ पे आईडी और पासवर्ड उसी को डाल के यहाँ पे आपको रजिस्टर कर लेना है आगे। जैसे ही रजिस्टर करेंगे उसके बाद नेक्स्ट पेज जो आपका इस तरह से ओपन होगा। तो यहाँ पे देखिए आपको कुछ डिटेल्स जो फिलअप करने होंगे। पहला यहाँ पे क्या है, upload personal and bank account details आपको फिलअप करना होगा। उसके बाद यहाँ पे अप्लाई फॉर यहाँ पे स्कॉलरशिप इस तरह से आपका खुलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका यहाँ पे आपको पर्सनल डिटेल्स अपना जो फिलअप करना है और बैंक का डिटेल्स यहाँ पे फिलअप करना है नेक्स्ट पेज में। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये सारा चीज़ तो हमने पहले ही फिलअप किया था जो वहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद आपको अपना एड्रेस फिलअप कर लेना है, यहाँ पे पूरा कंप्लीट एड्रेस डालना है आपको, आपका जो भी गाँव है, शहर है जहाँ पर आप रहते हैं उसका एड्रेस, और नीचे में आपको बैंक अकाउंट डिटेल्स डालना है। देख सकते हैं यहाँ पे बैंक अकाउंट डिटेल इस तरह से आपको फिलअप करना होगा। तो जब भी इसका मेरा कॉलेज का यहाँ पे रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो एक कंप्लीट मैं आपको फॉर्म फिलअप करके भी दिखाऊंगा, पर फिलहाल अभी नहीं है, इस वजह से मैं आपको यहाँ पे नहीं दिखा पा रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद देखिए इंस्टीट्यूट एंड कोर्स डिटेल्स हो जाएगा यहाँ पे, जो आपका आप जिस कॉलेज में पढ़ रहे हैं उसका बारे में आपको डिटेल यहाँ पे फिलअप करना, आपको एकेडमिक सेशंस यहाँ पे डालने रहेंगे। यदि आप उन्नीस इक्कीस सेशन के स्टूडेंट हैं, आप फर्स्ट ईयर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उन्नीस इक्कीस फर्स्ट ईयर डालेंगे। आप बीस बाई इक्कीस के सेशन है तो आप बीस इक्कीस सेलेक्ट करेंगे, है ना। तो इस तरह से सेलेक्ट कर लेना सारा कुछ आपको यहाँ पे कॉलेज का डिटेल। उसके बाद यहाँ पे आपको जो होगा देख सकते हैं प्रोवाइड इंस्टीट्यूट के थ्रू आप लोग यहाँ पे आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा आपका इंस्टीट्यूट नेम, है ना। इंस्टीट्यूट नेम में यहाँ पे पहले से लिस्ट है, तो यदि आपका नेम इसमें नहीं आएगा तो आप फिलअप यहाँ से बैक कर जाइएगा, है ना। इसलिए मैंने बोला कि आपका इंस्टीट्यूट का पहले देख लीजिए कि आपका इंस्टीट्यूट जो वो रजिस्टर है इस पोर्टल पे या नहीं है। यदि रजिस्टर नहीं है तो फिर आप इसको फॉर्म फिलअप नहीं कर पाइएगा, यहाँ पे आके आप जो फंस जाइएगा, ठीक है। इसलिए पहले अपने कॉलेज का रजिस्ट्रेशन होने दीजिए, उसके बाद आप इसके लिए अप्लाई कीजिएगा। तो ये सारे डिटेल्स हैं, इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पे फॉर्म जो फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कॉलेज का फ़ीस वगैरह भरना रहेगा, कितना फ़ीस है देख सकते हैं, है ना। तो इस तरह से आपको जो यहाँ पे फॉर्म फिलअप करना रहता है। उसके बाद आप आपको फ़ोटो वगैरह अपलोड करना रहेगा। यहाँ पे देख सकते हैं सर्टिफिकेट जो आपको अपलोड करना रहेगा, ये सारे सर्टिफिकेट देख सकते हैं। टेंथ का सर्टिफिकेट है, डोमिसाइल है, कास्ट है, इनकम है, है ना। तो ये सारी चीज़ बोनाफाइड सर्टिफिकेट है, इंस्टीट्यूट का फीस वगैरह का है, मार्कशीट है पासिंग का। तो ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे अपलोड करना रहेगा, जो कि मैंने आपको पहले भी बता दिया। तो जैसे ही आपका उसके बाद एक फ़ोटो भी आपको चाहिए होगा जो कि आपका दो सौ पचास के बी से नीचे का होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे लगेगा इसमें फॉर्म फिलअप करने के लिए। उसके बाद बस यहीं पे आपका फॉर्म जो है कंप्लीट हो जाएगा और आप सबमिट कर सकते हैं। तो जब भी यहाँ पे कॉलेज आईटीआई कॉलेज का जो है इसमें नेम आना शुरू हो जाएगा, रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, तो मैं आपको आपको जो है बता दूंगा कि कै, कैसे फॉर्म फिलअप करना है। एक वीडियो बना के मैं आपको फॉर्म फिलअप करके कंप्लीट प्रोसेस जो दिखा दूंगा। तो फिलहाल अभी आईटीआई कॉलेज का रजिस्ट्रेशन नहीं दिखा रहा है इसके ऊपर, इस वजह से मैं यहाँ पे फॉर्म जो वो नहीं भर पाऊँगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। और वीडियो तथा जो भी आपके फ्रेंड्स हैं उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिए। यदि आप प्लस टू वगैरह कॉलेज में हैं तो आप इसके लिए बिल्कुल अप्लाई कीजिए, आपका कॉलेज का लिस्ट में नेम होगा। लेकिन आप आईटीआई स्टूडेंट हैं तो फिलहाल आपको वेट करना पड़ेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में।